जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अक्टूबर माह के पहले सप्ताह के धनु राशिफल के बारे में, यानी 1 अक्टूबर से 7 अक्टूबर 2021 के धनु राशिफल के बारे में। धनु राशि के लोगों के लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा, कौन ग्रह किस भाव में कहाँ स्थित होगा और आपकी राशि पर क्या प्रभाव डालेगा। ग्रहों के प्रभाव से आपके व्यापार, व्यवसाय, कार्यक्षेत्र, शिक्षा, स्वास्थ्य, पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन और दाम्पत्य जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा, जानेंगे सभी बातों के बारे में। दोस्तों आगे बढ़ें इससे पहले आपसे निवेदन है, हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें और बराबर में जो घंटी का बटन है उसे दबा दें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचेगा आप तक सबसे पहले। दोस्तों बात करें सबसे पहले इस सप्ताह ग्रहों की स्थिति के बारे में, तो इस सप्ताह मंगलदेव आपके दसम भाव में विराजमान होंगे और सप्ताह की शुरुआत में यानी 1 अक्टूबर को बुधदेव तुला राशि में वक्री अवस्था में होंगे और आपके एकादश भाव में विराजमान होंगे। 2 अक्टूबर को बुध वक्री होकर कन्या राशि में गोचर कर जाएंगे और आपके दसम भाव में विराजमान होंगे। गुरु बृहस्पति आपके द्वितीय भाव में विराजमान होंगे और गुरु भी वक्री अवस्था में होंगे। जहां शनि गुरु के साथ युति करेंगे, यानी शनि भी वक्री अवस्था में आपके द्वितीय भाव में विराजमान होंगे और यहाँ गुरु और शनि की युति होगी और गुरु की शन, गुरु और शनि की युति यहाँ लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण करेगी। और सप्ताह की शुरुआत में शुक्रदेव आपके एकादश भाव में विराजमान होंगे और 2 अक्टूबर को द्वादश भाव में गोचर कर जाएंगे। सूर्यदेव पूरे सप्ताह आपके दसम भाव में विराजमान होंगे। राहु आपके छठे भाव में विराजमान होंगे। केतु आपके द्वादश भाव में विराजमान होंगे, यानी शुक्रदेव के साथ केतु की युति होगी। बात करें चंद्रमा की स्थिति के बारे में, तो सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपके अष्टम भाव में विराजमान होंगे और अष्टम भाव से नवम, दसम और एकादश भाव तक गोचर करेंगे, यानी इस सप्ताह 4 भावों में गोचर होगा। बात करें इस सप्ताह के महत्वपूर्ण दिनों के बारे में, तो 1 अक्टूबर गुरु पुष्य योग का निर्माण होगा और 1 अक्टूबर को अमृत सिद्धि योग भी बनेगा। 3 अक्टूबर गज केसरी योग का निर्माण होगा।
और 6 अक्टूबर को सर्वार्थ सिद्धि योग बनेगा और 6 अक्टूबर को श्राद्ध पक्ष का अंतिम दिन होगा और सप्ताह के अंत में यानी 7 अक्टूबर से नवरात्र का प्रारंभ होगा। तो ये जो सप्ताह होगा उम्मीदों भरा होगा, विशेष परिवर्तन वाला होगा। इस दौरान इस सप्ताह की शुरुआत गुरु पुष्य योग में होगी, जो कि महत्वपूर्ण योग है। और सप्ताह की शुरुआत में बुध और शुक्र का राजयोग बनेगा, इन दोनों ग्रहों की युति है। तो ये जो शुरुआत होगी आपके लिए विशेष फल देने वाली होगी। ज्योतिष पुष्य नक्षत्र को सभी 27 नक्षत्रों में राजा बताया गया है और पुष्य नक्षत्र को सभी नक्षत्रों का नक्षत्रों से शुभ माना जाता है। पुष्य नक्षत्र में सभी शुभ और मांगलिक कार्य करना विशेष सफलता देता है। 1 अक्टूबर 2021 शुक्रवार को अश्विन मास की कृष्ण पक्ष की दसवीं तिथि है और इस दिन पुष्य नक्षत्र है। चंद्रमा का गोचर कर्क राशि में होगा और विशेष बात यह होगी कि इस दिन शिव योग का निर्माण होगा। इस योग को भी ज्योतिष शास्त्र में बहुत शुभ माना जाता है। पुष्य नक्षत्र होने से मुहूर्त के कई दोष स्वतः ही समाप्त हो जाते हैं। पुष्य का अर्थ होता है पोषण करने वाला, ऊर्जा और शक्ति प्रदान करने वाला। और ग्रहों की चाल भी इस दौरान बहुत शुभ होगी, क्योंकि ग्रहों की चाल की दृष्टि से 1 अक्टूबर शुक्रवार का दिन विशेष रहने वाला है। इस दिन शनि अपनी ही राशि यानी मकर राशि में विराजमान होंगे, जहां देवगुरु बृहस्पति नीच भंग राजयोग बनाएंगे। बृहस्पति यानी गुरु को पुष्य नक्षत्र का स्वामी बताया गया है और इसके साथ ही चंद्रमा भी कर्क राशि में विराजमान होगा और चंद्रमा को कर्क राशि का स्वामी माना जाता है। वहीं तुला राशि में शुक्र ग्रह बुध के साथ युति बनाए हुए हैं। बुध और शुक्र की युति से लक्ष्मी नारायण योग बनेगा। इस योग को ज्योतिष शास्त्र में शुभ फल देने वाला योग माना जाता है। और वर्तमान में पितृपक्ष चल रहे हैं। पंचांग के अनुसार 21 सितंबर से पितृपक्ष का आरंभ हुआ। 1 अक्टूबर को दसवीं तिथि का श्राद्ध किया जाएगा। इस दिन पुष्य नक्षत्र होने से ग्रहों द्वारा बनने वाले राजयोग इस दिन की महत्ता को और बढ़ा देंगे। और पंचांग के अनुसार पुष्य नक्षत्र का प्रारंभ 1 अक्टूबर को शुक्रवार की सुबह एक बजकर तैंतीस मिनट से होगा और समापन 2 अक्टूबर 2021 शनिवार को प्रातः दो बजकर अट्ठावन मिनट पर होगा। और बात करें चंद्रमा के गोचर की, तो जब सप्ताह की शुरुआत में चंद्रमा आपके अष्टम भाव में होगा तो इस भाव में आपके अंदर क्रोध की अधिकता हो सकती है, तो इस दौरान अपने क्रोध पर काबू रखना होगा।
इस भाव में चंद्रमा वाहन सुख देता है, मन और बुद्धि से किए गए कार्यों में सफलता प्राप्त होती है। जीवन साथी का पूर्ण सहयोग मिलेगा, व्यापार में लाभ की प्राप्ति होगी और विवाह के माध्यम से भी धन की प्राप्ति संभव है। आपके कार्यों में कोई अड़चन भी आ सकती है, आपके शत्रुओं द्वारा कोई परेशानी पैदा हो सकती है, तो थोड़ा सा सावधान भी रहना होगा। किसी भी कार्य में जल्दबाजी से बचना होगा, वाणी में मधुरता रखनी होगी और गुस्से पर काबू रखना होगा। जुआ, सट्टा या अनैतिक कार्यों से बचना होगा। और जब चंद्रमा आपके नवम भाव में गोचर करेगा तो नौवां घर बृहस्पति से संबंधित होता है, जो चंद्रमा का परम मित्र है। तो यहाँ इन दोनों ग्रहों के लक्षण और सुविधाओं को आप ग्रहण करेंगे। साथ ही अच्छे आचरण वाले होंगे, मन से धार्मिक और धार्मिक कृत्यों और तीर्थ यात्राओं से प्रेम करने वाले होंगे। किसी छोटी यात्रा पर जाने के योग बनेंगे और यहाँ संतान सुख की प्राप्ति होगी। धार्मिक कार्यों में गहन रुचि विकसित करेंगे और इस दौरान अच्छा धन, दौलत, पैसा कमाने में आप अच्छी वृद्धि करेंगे, यानी सफलता आपके कदम चूमेगी, अच्छी तरक्की आपको देखने को मिलेगी, भाग्य आपका साथ देगा, समाज और परिवार में लोकप्रियता बढ़ेगी, कुछ विशेष कार्य करने की क्षमता आपके अंदर होगी। माता पिता से संबंध अच्छे होंगे और यात्राओं पर जाना संभव होगा। अच्छे धन कमाने के नए नए मौके आपको मिलेंगे और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहेंगे। इसके उपरांत जब चंद्रमा आपके दसम भाव में गोचर करेगा तो दसवां घर हर तरीके से शनि द्वारा शासित होता है। यह घर चौथे घर के द्वारा देखा जाता है, जो चंद्रमा द्वारा शासित है। इस घर में स्थित चंद्रमा आपको लंबी आयु सुनिश्चित करेगा। चंद्रमा और शनि आपस में शत्रु हैं, तो यहाँ तरल रूप से दवाओं का सेवन करना आपके लिए नुकसानदायक होगा। इस राशि के जो लोग चिकित्सक या मेडिकल क्षेत्र से जुड़ा जॉब करते हैं या कोई कार्य करते हैं, व्यापार करते हैं, सर्जन हैं, नर्सिंग स्टाफ से हैं, मेडिकल स्टोर है, तो उन्हें इस दौरान अच्छा धन कमाने का मौका मिलेगा और अच्छी प्रसिद्धि अर्जित करेंगे, यानी आप पर पैसों की बरसात होगी और शनि से संबंधित वस्तुएं, व्यवसाय आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। माता के साथ संबंध अच्छे होंगे, कार्य क्षेत्र का दायरा बढ़ेगा और समाज में मान सम्मान, प्रतिष्ठा की वृद्धि होगी। साझेदारी में अच्छे लाभ की प्राप्ति होगी, प्रेम संबंध अच्छे होंगे और वैवाहिक जीवन मधुर होगा। शिक्षा के क्षेत्र से जुड़े लोगों को अच्छी कामयाबी मिलेगी। इसके उपरांत जब चंद्रमा आपके एकादश भाव में गोचर करेगा तो यहाँ चंद्रमा अच्छा फल देने वाला होता है और यहाँ संतान से सुख की प्राप्ति होगी। इस दौरान किसी न किसी कार्य की योजना बनाते हुए नजर आएंगे और हर योजना का संबंध लाभ से अवश्य जुड़ा होगा। और यह घर बृहस्पति और शनि से पूरी तरह प्रभावित होता है।
इस दौरान सरकार की ओर से मान सम्मान की प्राप्ति होगी। यदि आप किसी एनजीओ से संबंधित कोई कार्य करते हैं तो वहां भी अच्छे लाभ प्राप्त होंगे और जरूरतमंद लोगों की मदद करते हुए नजर आएंगे। तो ये जो सप्ताह होगा आपके लिए विशेष फलदायी होगा, विशेष परिवर्तन वाला होगा। व्यापार व्यवसाय में अच्छी वृद्धि देखने को मिलेगी और छात्रों के लिए भी अनुकूल समय होगा। दोस्तों, ऐसी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल से जुड़े रहें। चैनल को सब्सक्राइब, शेयर व लाइक अवश्य।